हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी रसायन चूर्ण के बारे में। रसायन चूर्ण की बात करें तो ये आयुर्वेद का एक अद्भुत टॉनिक है जो कि बालों का समय से सफ़ेद होना या फिर बालों का गिरना या त्वचा पे झुर्रियों को जो बहुत ज़्यादा पड़ जाती है उसको रोकता है। साथ में हमारी उम्र बढ़ने के साथ साथ जैसे बीमारियों में जुकाम, खांसी, बुखार, घुटनों में दर्द, इनको भी रोकता है। साथ में जैसे कि हमारी जो धातुएँ होती है साथ, उनको प्रॉपर रूप से पोषण देने का काम करता है। बेनिफिट्स की बात करते हैं तो मेनली ये हमारा जो यूरिनरी ट्रैक है उस पे जैसे कि पेशाब में जलन होना, पेशाब के समय दर्द होना, रुक रुक करके पेशाब आना, इसके अंदर भी मेनली हमारा, क्योंकि ये यूरिनरी ट्रैक हेल्थ को प्रमोट करता है। साथ में जो इसमें गोक्षुर कंटेंट्स है वो हमारे यूरिनरी ट्रैक पे काम करता है। साथ में इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है। और बात करें हम जैसे कि ये एक रसायन बाजीकरण की तरह काम करता है, आयु लंबी करता है। साथ में जैसे कि हमारे जो पित्त प्रकृति के जो लोग होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा गर्मी की शिकायत रहती है या फिर जैसे महिलाओं में सफ़ेद पानी की दिक्कत रहती है, उन महिलाओं को भी साथ में ही जैसे बहुत ज़्यादा वीकनेस के साथ में स्ट्रेस को भी कम करता है। साथ में पेट से संबंधित जैसे डाइजेशन सिस्टम है उसको इम्प्रूव करता है, जिसके कारण जैसे गैस है, कॉन्स्टिपेशन है या जो खाना नहीं पचता है उसको भी दूर करता है। साथ में हमारी जो बॉडी के जो डिटॉक्सीफाई का काम करता है, जिससे कि हमारे जैसे मुंह पे पिंपल्स होना, झाइयाँ पड़ना, इसको दूर करता है। स्किन डिजीज़ के अंदर बात करें तो जैसे कि कुष्ठ है, दाद है, खुजली है, रक्त दोष है हमारे मेनली, इनको दूर करता है। साथ में ब्लड प्योरीफाई करने के कारण हमारी जो स्किन में जो ग्लो है उसको भी बढ़ाता है। मेनली जो बात करें कि जैसे पेट से रिलेटेड, जैसे कि जिनको कौन जैसे मरोड़े टाइप के जिनको पेट दर्द रहता है या फिर जो प्रॉपर रूप से जिनका डाइजेशन नहीं होने की वजह से खाना नहीं पचता है या जिनका ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ा हुआ रहता है, उन पेशेंट्स को भी अगर हम रसायन चूर्ण का उपयोग करवाते हैं तो बहुत ज़्यादा लाभदायक रहता है। साथ में जो किडनी डिजीज़ के या जो लीवर डिजीज़ के पेशेंट्स हैं, उन पेशेंट्स को अगर हम रसायन चूर्ण देते हैं तो ये हमारे जो किडनी के अंदर जो इन जो हमारे टॉक्सिक होते हैं उनको बाहर निकालता है। साथ में जो प्रोस्टेट के जो पेशेंट होते हैं, मतलब स्पेशली जो जिनको बीपीएच की रहती है प्रॉब्लम्स, उनको डिक्रीज़ करता है। साथ में जैसे कि हमारे जिनको बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है या मेल्स के अंदर जो स्पर्म है बहुत ज़्यादा इजुकुलेशन हो जाता है या जिनको नाइटफॉल की प्रॉब्लम रहती है या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, उन पेशेंट्स को हम रसायन चूर्ण देते हैं। साथ में जैसे ये एक नर्व टॉनिक का काम भी करती है, जैसे कि हमारे घुटनों में दर्द है या बॉडी के किसी भी पार्ट में, मसल्स में, जॉइंट्स में जो पेन हो रहा है, उस पेन में भी हमें रिलीफ देती है। रसायन चूर्ण की बात करते हैं तो इसमें मेन तीन कंटेंट होते हैं, गोक्षुर है, गिलोय है, आंवला है। गोक्षुर मेनली क्या करता है कि हमारे ह्यूमन का जो हेल्थ है उसको बढ़ाता है, साथ ही साथ में ये एनर्जी, एनर्जी है उसको भी बूस्ट करता है। और गिलोय है वो अपने आप में एक रसायन का काम करती है, जो कि बहुत सारे जैसे वायरल डिजीज है, बैक्टीरियल डिजीज है, इस डिजीज़ से बचाती है। साथ में जैसे जुकाम, खांसी, बुखार है, उनमें भी गिलोय का एक रामबाण की तरह काम करती है। आंवला है, आंवला भी एक तरह रसायन का काम करता है, जैसे कि समय से पहले जिनके बाल सफ़ेद होना या बालों का गिरना, उनमें भी आंवले का बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो ये तीनों मिक्स करके हमें समान मात्रा में लेकर के हम रसायन चूर्ण बनाते हैं। ये वृद्धावस्था और की जो व्याधियाँ होती है उनको भी दूर करता है। साथ में वात पित्त कफ जो हमारे तीनों दोष हैं उनको प्रॉपर रूप से बैलेंस बनाए रखता है। आंवला है वो हमारे जैसे कि जो वृद्धावस्था है उसको रोकता है। साथ में अगर हम बात करें तीनों कंटेंट्स मिला करके हम एक एक अनुपात में लेते हैं। अगर हम इसके डोजेस की बात करें तो दो से चार ग्राम चूर्ण हमें खाली पेट लेना चाहिए। अब इसको हमें घी और शहद के साथ में लेना चाहिए, लेकिन हमारे जो घी और शहद है उसकी जो मात्रा है उसको बराबर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि समान मात्रा रखने पर एक पॉइजन का काम करती है या विष का काम करती है। इसकी जो मात्रा है वो पेशेंट की एज क्या है, उसका वजन क्या है, उसकी बीमारी क्या है, इस पे भी डिपेंड करता है। हम रसायन चूर्ण एक ऐसा चूर्ण है जिसको स्वस्थ व्यक्ति भी ले सकता है। इससे हमारी फैमिली भी स्वस्थ रहेगी, साथ में हमें हमारे जैसे बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिनसे हमें बचा जा सकता है। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमारे ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ हैं जिनको देखते रहिए। और कोई भी आपकी जिसका पर वीडियो अपलोड करना हो या बनाना हो तो आप उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं, ताकि हम आपके लिए उस वीडियो की इन्फॉर्मेशन लेकर के आए। Thank you.